akku yadav जब ये गली से गुजरा करता था तो महिलाएं और लड़कियां छुप जाया करती थीं। आपने एक डायलॉग तो सुना होगा कि जब कोसों दूर कोई बच्चा रोता है तो माँ कहती है कि चुप हो जा वरना गब्बर आ जाएगा। ये akku yadav भी कुछ इसी प्रकार का था। ये जिस गली से गुजरता था उस गली में महिलाएं और लड़कियां छुप जाती थी, क्योंकि अगर नहीं छुपी और जो इसे पसंद आ गया तो उसे उठा करके लेके चला जाया करता था। आगे इस video में आपको बहुत सी ऐसी घटनाएं बताऊंगा जिसको सुन करके आप कांप जाओगे। हम शुरुआत से देखते हैं कि akku yadav का जन्म कहां से हुआ और ये क्राइम की दुनिया में कब बादशाह बना, और इसका अंत भी इतने ही बुरे तरीके से होता है। तो सब कुछ हम आपको दिखाएंगे, यकीन मानिए आप चौंक जाओगे, आप सोचोगे कि क्या ऐसा भी कोई हो सकता है क्या। देखिए, akku yadav महाराष्ट्र में पैदा हुआ था 1971 में। महाराष्ट्र के नागपुर में एक बाहरी इलाका है जिस इलाके को कस्तूरबा नगर कहते हैं, और इसी कस्तूरबा नगर के एक झुग्गी में ये पैदा हुआ था। वैसे इसको बुलाया जाता था akku yadav के नाम से, लेकिन इसका ओरिजिनल नाम जो था वो भरत कालीचरण था। जब ये पैदा हुआ, जिस घर में ये पैदा हुआ वो घर के लोग भी पहले क्राइम की दुनिया में थे, लेकिन छोटे-छोटे क्राइम करते थे। लेकिन ये कालीचरण जो है वो इतना बड़ा क्रिमिनल बनेगा ये किसी ने नहीं सोचा था। कस्तूरबा नगर यानी अक्कू के गांव में दो गैंग थे और दोनों आपस में ही लड़ा करते थे कि कौन इस गांव पर, इस इलाके पर, कस्तूरबा नगर पर कौन राज करेगा। और इन्हीं दो गैंगों में से एक गैंग में akku yadav भी काम करता था और छोटे-छोटे क्राइम करता रहता था। लेकिन सबसे पहली बार 1991 में बड़े क्राइम में akku yadav का नाम आया, गैंग शोषण में। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूं, गैंग शोषण में इसका नाम पहली बार आया और इसके बाद तो मानो इसने क्राइम के लाइन लगा दिए। एक एक घटना मैं बताऊंगा, आप एक एक घटना को सुन सुन करके दिमाग आपका पागल हो जाएगा। देखो जरा ध्यान से। सबसे पहले तो ये वसूली भी कर रहा था, ये बहुत कुछ करता था, किडनैप कर लेना, लोगों को खत्म करना, ये सब इसका काम था। और हद तो इस बात की थी कि वो जो इलाका था उस इलाके की पुलिस भी इसको सपोर्ट करती थी, क्योंकि ये भर मुंह पैसा देता था, यानी जितना बोलो उतना पैसा लो और चुप रहो। इसीलिए पुलिस भी इसी के साथ मिली हुई थी। हद तो ये है कि अगर कोई व्यक्ति पुलिस स्टेशन जाता भी था कंप्लेन लिखवाने, तो पुलिस वाले akku yadav को बता देते थे कि ये आदमी तुम्हारे खिलाफ कंप्लेन लिखवाने आया था। और इसके बाद akku yadav सीधे उसके घर पे पहुंच जाया करता था। उसको तो खत्म करता ही था, उसके बीवी बच्चों तक को अगर शोषित करने वाले होते थे, जैसे लड़कियां होती थी तो उनको शोषण करता था और बाकी और लोगों को खत्म करता था। देखो एक एक करके मैं बताता हूं। एक कहानी इससे जुड़ी हुई है कि एक 10 साल की लड़की थी, उसके सामने ही उसकी दादी जो थी उनका शोषण करता है और उसी के सामने उनको खत्म कर देता है, 10 साल की लड़की के सामने। मैंने पहले भी बताया कि इसके डर से जो लोग थे वहां पे रहने वाले, वो अपने लड़कियों को पढ़ने नहीं भेजा करते थे। पता नहीं कब akku yadav आ जाएगा और कौन सी लड़की उसे पसंद आ जाएगी और वो उसे उठा करके लेके चला जाएगा। और इसमें खास बात तो ये होती थी कि सबसे पहले तो ये किसी को उठाता था, ले जाता था, अच्छे से शोषण करता था जब तक इसका मन ना भर जाए, और उसके बाद उसे जिंदा तो नहीं छोड़ता था, मतलब उसे खत्म कर देता था। और वो भी इस तरीके से कि बार-बार उस पे चाकुओं से प्रहार करता था, इतनी बार कि अब मैं बता नहीं सकता शब्दों में। दूसरी एक और घटना इससे जुड़ी हुई है। कस्तूरबा नगर में ही एक 16 साल की लड़की थी, उसकी भी दादी के साथ यही किया था, सामने ही सब कुछ किया, शोषण किया और उसके बाद खत्म कर दिया। खत्म इस तरीके से नहीं, छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए और वो लड़की देखती रही। कई बार तो यह खत्म करने के बाद लोगों को रेलवे की पटरी पर फेंक देता था और कोई इसके खिलाफ कोई गवाही नहीं देता था, और पुलिस तो साथ में थी ही। एक और कस्तूरबा नगर का ही घटना है। करीबन सुबह के 4 बजे थे और akku yadav जाकर के किसी का गेट खुलवाता है। जब घर के अंदर से पूछा जाता है कि कौन बोल रहे हो, कौन गेट खुलवा रहे हो, तो ये कहता है पुलिस। और ज्यों ही घर के लोग गेट खोलते हैं, महिला का पति जाकर के गेट खोलता है, त्यों ही akku yadav उसके पैर में ही चाकू मार देता है और उसके बाद उसके पति को बाथरूम में बंद कर देता है। फिर उसकी महिला को ये उठाता है, लेकर के जाता है कहीं जंगल में और वहां पर शोषण करता है और फिर उसे छोड़ देता है।
तो ये था akku yadav, आप समझ रहे हो। और भी कुछ घटनाएं बता देता हूं। एक लड़की की शादी हो रही थी। शादी हो जाने के तुरंत बाद ही, कुछ ही समय बाद akku yadav उठा ले जाता है लड़की को और फिर शोषण करता है। एक और घटना है, akku yadav को एक आदमी पे गुस्सा आता है और फिर उसको वो ले जाता है, सबके सामने उसके कपड़े पहले खत्म कर देता है, कपड़े उतार देता है और जो सिगरेट पी रहा था उससे वो उसको जलाता है। कहानी यहीं खत्म नहीं होती। एक भगत नाम की महिला होती है, akku yadav उस पर गुस्सा होता है और उसके स्तन काट देता है सबके सामने। पड़ोसी बेटी वहीं पे रहती हैं, कोई कुछ नहीं करता। काट करके उसको भी छोटे-छोटे पीस में करता है और फेंक देता है ले जा करके। इस व्यक्ति की यहां तक इतना इतना ये करता था, आप समझ रहे हो क्या करता था ये। akku yadav इस हद तक निर्दयी था कि एक महिला का बेबी हुआ और 10 दिन बाद ही उसको उठा लिया गया और उसके बाद उसके साथ शोषण किया गया। इस हद तक क्रूर था ये akku yadav. शोषण करने के बाद वो महिला जो होती है अपने ऊपर किरोसिन डालती है और अपने आप को ही खत्म कर लेती है। akku yadav का एक पड़ोसी था अवनीश तिवारी। अवनीश तिवारी इसके खिलाफ जाकर के पुलिस स्टेशन में कंप्लेन लिखवाता है, तो ये अपने पड़ोसी को ही खत्म कर देता है। पड़ोसी गायब हो गया। यानी इसके ऊपर जो भी कुछ भी बोलता था उसका खत्म होना तय था और जो नहीं बोलता था वो शोषित होता था। पहली बार 2004 में इसके खिलाफ पुलिस ने एक्शन लिया। वो एक्शन इसीलिए था क्योंकि अब जो लोग थे ना वो अब akku yadav पे भड़कने लगे थे, क्योंकि अब क्या ही करते, वो कुछ बोलते थे या ना बोलते थे, उन पे akku yadav का कहर बरसता ही रहता था। तो वो लोग सोचने लगे कि अब कुछ बोलते हैं, और इसी बोलचाल में पहली बार पुलिस के ऊपर दबाव आने लगा और तब पुलिस ने यहां पर कार्रवाई करना शुरू किया। वो भी किस तरीके से, जरा देखिए कि ये माहौल बना कैसे कि पुलिस कार्रवाई करे। एक उषा नारायण नाम की महिला थी। वो महिला सबके घरों में जाती थी और सबको समझाती थी, उत्सुकता देती थी कि आप लोग कुछ करिए इसके खिलाफ, इसके खिलाफ हम लोग प्रदर्शन करें, लोगों को जगाती थी। उषा नारायण की बातें सुनकर लोग धीरे-धीरे जागने लगे। देखिए, पुरुष तो कुछ कम जाग रहे थे, लेकिन क्योंकि असली शोषण तो महिलाओं के साथ होता था। गांव में कहा जाता है कि हर दूसरे तीसरे घर में akku yadav शोषण किया ही था।
तो महिलाओं में कुछ ज़्यादा ही अब भरने लगा था सब कुछ। और एक दिन महिला सड़क पर उतर गई और उतरने के बाद akku yadav के घर के पास चली गई सब लोग। akku yadav संभला नहीं, क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि उसके साथ में क्या हो रहा है। अब वो akku yadav घर छोड़ के भागता है और ये महिलाएं जो होती हैं akku yadav के घर को ही तबाह कर जाती हैं, घर को जला दिया जाता है। akku yadav पुलिस के पास भाग गया और पुलिस की गिरफ्त में हो गया कि मुझे कैसे भी करो बचा लो। और akku yadav ने खुद जाकर के सरेंडर कर दिया पुलिस के सामने और ये कहा कि मुझे सिक्योरिटी दो इन लोगों से। खुद को बचाने के लिए akku yadav वहां तक पहुंच गया, क्योंकि वो पुलिस से सिक्योरिटी मांग रहा था। तो सिक्योरिटी दे, दे या ना दें पुलिस, इसके लिए और भी कुछ कार्रवाई के लिए akku yadav को एक दिन कोर्ट में पेश करना था पुलिस के द्वारा, और वो दिन था 13 अगस्त 2004। अब महिलाओं को पता चल चुका कि akku yadav 13 अगस्त 2004 को कोर्ट नंबर 7 में जाएगा। और जब महिलाओं को यह पता चला तो लगभग 400 की संख्या में महिलाएं उस कोर्ट में जाकर के बैठ जाती हैं, कोर्ट के आसपास परिसर में जाकर के बैठ जाती हैं और फिर akku yadav को पेश किया जाता है। जो ही पुलिस akku yadav को लेकर के आती है, जो महिलाएं होती हैं उसमें से एक गुट तुरंत akku yadav पर हमला कर देता है पुलिस के सामने ही, उसी कोर्ट परिसर में ही। और देखते ही देखते वो 400 महिलाएं उसको घेर लेती हैं कोर्ट परिसर में ही। यहां तक कि जज भी घबरा उठे थे। पुलिस बाहर जाकर के पूरे अदालत, पूरे कोर्ट को घेर लेती है, लेकिन अंदर akku yadav चिल्ला रहा होता है और धीरे-धीरे उसकी चिल्लाने की आवाज खत्म हो जाती है। 400 महिलाएं उसे घेरी होती हैं और जब हटाया जाता है सभी महिलाओं को, सभी महिलाएं उसे खत्म करके जब हटती हैं तो देखती हैं कि सब कुछ खत्म हो गया है। akku yadav अब ठंडा पड़ चुका था और उसी कोर्ट के परिसर में ही 400 महिलाओं ने अपने सर पर यह जिम्मेदारी ली कि हमने akku yadav को खत्म किया है। 400 महिलाएं जो थी वो सभी ने अ-, जिम्मेदारी ले ली। अब कोर्ट गिरफ्तार करे तो किस करे किसको, तो उसमें से कुछ महिलाओं को गिरफ्तार किया गया पुलिस के द्वारा और आगे चल करके इन महिलाओं को भी छोड़ दिया गया। हालांकि इस पे सीआईडी की जांच बैठी थी कि आखिर इस भीड़ में हुआ क्या, और सीआईडी ने कहा कि इसमें 4 पुरुष थे, महिलाओं में 4 पुरुष थे जिन्होंने akku yadav को शांत किया, लेकिन महिलाएं मानने को तैयार ही नहीं थी। महिलाएं साफ कह रही थी कि इसे हम लोगों ने मारा है, 400 लोगों ने मारा है, और हर एक महिला जेल जाने को तैयार थी। अब क्योंकि पुलिस के पास साक्ष्य था नहीं, पुलिस वहां से भाग चुकी थी, जज भी वहां पे डर गए थे, किसी ने कुछ नहीं देखा, भीड़ ने ही खत्म कर दिया उसको, और इसीलिए सब लोग बरी हो गए और अक्कू छूट गया। मतलब अक्कू क्या छूट गया, महिलाएं छूट गईं और ये खत्म हो गया केस। तो जिस प्रकार से, जिस तरीके से akku yadav का खौफ था, उसी तरीके से akku yadav को खत्म किया गया। जिस पे वो अत्याचार करता था, उसने ही, उन्हीं के वर्ग ने महिलाओं पे अत्याचार करता था, तो महिलाओं ने ही इसको शांत कर दिया। यही था akku yadav की कहानी और यही थी akku yadav के बारे में जानकारी। सो, ये जानकारी कैसी लगी है आप ज़रूर बताइए। बाकी जुड़े रहिए। राम राम, मैं हूं अंकित सिंह।